नमस्कार दोस्तों, बोर्ट स्काई में आपका स्वागत है महिलाए हो या पूरुष, दोनों के शरीर पर स्ट्रेच मार्क्स निकल सकते हैं एकदम से वजन बढ़ने, वजन घटाने या फिर स्किन के किसी और कारण से खिचने पर स्ट्रेच मार्क्स पढ़ जाते हैं प्रेगनिंसी के दोरान डिलिवरी के बाद ज्यादतर महिलाओं के पेट पर स्ट्रेच मार्क्स हो जाते हैं वहीं बड़े होने के दोरान बच्चों के शरीर का विकास होता है जिस वज़ा से आपके हाथ पैरो, जांगो, पेट या सीने पर stretch marks दिखने लगते हैं इन marks को कुछ घरेलो उपायों से कम करने की कोशिश की जा सकती है ये ऐसे निशान है जो रातो रात ठीक नहीं हो सकते इसलिए आज हम आपको बताएंगे कि नारियल की तेल से stretch marks को आप कैसे हटा सकते हैं नारियल की तेल, stretch marks को कम करने के लिए नारियल की तेल लगाया जा सकता है नारियल की तेल में fatty acid पाय जाते हैं इस तेल में तवचा को anti-inflammatory gum भी मिलते हैं और closing produce करने में भी ये तेल मददगार होता है हलके हातों से नारियल की तेल को stretch marks पर लगाया स्किन ज्यादा oily लगे तो कुछ देर बाद इस तेल को लगा कर पोच भी सकते हैं stretch marks पर नारियल का तेल इस्तिमाल करने से काफी लाब मिलेगा stretch marks पर आप नारियल का तेल इस्तिमाल करके उन्हें हलका कर सकते हैं इसके अलावा नारियल तेल के इस्तिमाल से कोई side effects भी नहीं होते हैं साथ ही इसे तवचा की कई समस्याओं में आराम मिलता है इसके उपयोग से आप वापिस अपनी बेदाग और stretch marks फ्री तवचा पा सकते हैं इसके अलावा नारियल तेल के साथ आप कई चीजें मिला कर भी आप stretch marks पर इस्तिमाल कर सकते हैं जैसे नारियल तेल और हल्दी नारियल तेल और एलोवेरा नारियल तेल और नमक नारियल तेल और इनका मिशन लगाने से आपको stretch marks कम करने में काफी फायदे मिलेंगे तो दोस्तों इस वीडियो में फिलाल इतना ही वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमें सेक्षिन में जरूर बताइएगा वीडियो को लाइट शेर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा